Insurance agent help में आपका स्वागत है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो यकीन कीजिए आप पास हो गए। IC 38 exam tricks step by step जानते हैं कैसे होगा। सबसे पहले एग्ज़ाम पैटर्न देखते हैं। टोटल 50 क्वेश्चन होंगे, जिसमें से कि आपको 60 मिनट एग्ज़ाम का समय दिया जाएगा। आपको पास करने के लिए 17 नंबर लाना है, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं किया जाएगा। इसका मतलब कि आपको 50 में से 50 टोटल क्वेश्चन बनाना है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। Trick steps for examination. Exam में हम ट्रिक को कैसे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करेंगे, आइए देखते हैं। स्टेप वन, एक घंटा अंदर ही रहना है, मतलब 60 मिनट बाहर नहीं निकलिएगा। स्टेप टू, क्वेश्चन नंबर एक से क्वेश्चन नंबर 50 तक सभी में ऑप्शन बी चुने, मतलब आपको वहाँ चार ऑप्शन दिया रहेगा, ए बी सी डी। तो चारों ऑप्शन में से आपको जिस ऑप्शन में बी रहेगा, जो बी ऑप्शन रहेगा, आपको वो चुनना है। ना प्रश्न देखना है ना ही उत्तर देखना है, बस आपको ऑप्शन बी सेलेक्ट कर देना है। स्टेप थ्री, सबसे लंबा उत्तर वाला ऑप्शन चुने, इंग्लिश वाला। इसका मतलब क्या हुआ कि वहाँ पर आपको ऑप्शन जो मिलेगा, चार ऑप्शन, उसमें से कोई ऑप्शन जो है सबसे लंबा होगा, चारों में से कोई तो एक ऑप्शन सबसे लंबा होगा, उसको आपको टिक करना है। और लंबाई कैसे जानेंगे कौन कौन सा लंबा है कौन सा नहीं, तो आपका एग्जाम जो है दो भाषा में लिया जाएगा, एक इंग्लिश एक हिंदी। तो आपको इंग्लिश वाले ऑप्शन को देखना है, जो इंग्लिश में जो लिखा हुआ होगा सेंटेंस, उसकी लंबाई आपको नापना है। तो उस हिसाब से आप सबसे लंबा उत्तर मारेंगे टिक। यहाँ पर अगर आप देखते हैं आपके स्क्रीन पे चार लाइन लिखा हुआ है, इसमें सबसे लंबा लाइन कौन सा है, नंबर थ्री स्टेप। तो इस हिसाब से अगर हमको इस चारों में चुनना होगा तो सबसे लंबा वाला उत्तर कौन सा होगा, लंबा ऑप्शन वाला उत्तर ऑप्शन सी। तो यहाँ हम सेलेक्ट करेंगे ऑप्शन सी। अब अब स्टेप फोर, उपरोक्त सभी या उपरोक्त दोनों को चुने। मतलब आपको एक दो क्वेश्चन में ऐसा ऑप्शन आएगा जिसमें लिखा हो रहेगा उपरोक्त सभी या उपरोक्त दोनों। तो जहां भी ऐसा लिखा हुआ देखिएगा आप उसको टिक कर लीजिएगा।
स्टेप फाइव, पांच प्रश्न जिसका उत्तर आपको हंड्रेड परसेंट पता हो बनाएं। मतलब जैसे सूर्य पूरब में उगता है, हम जानते हैं, कोई हमसे पूछे सूर्य किस दिशा में उगता है तो बता देंगे पूरब, कोई संशय नहीं है। तो ऐसा ही क्वेश्चन को आप जो है हल करेंगे, नहीं तो इसको हल आपको नहीं करना है। तुक्का यहाँ पर एक परसेंट भी नहीं लगाना है। अगर कहीं पर आपको सौ में से निन्यानवे परसेंट लगे कि नहीं निन्यानवे परसेंट तो कन्फर्म है कि ये होना चाहिए, लेकिन एक परसेंट कन्फर्म नहीं है, तो भी नहीं लगाना है। मतलब एकदम श्योर जानते हैं तो लगाएंगे, अगर श्योर नहीं जानते हैं कृपया करके नहीं लगाइए अगर आपको पास करना है तो। नोट, अगर आप बिना पढ़े एग्जाम दे रहे हैं तो ट्रिक एक से ट्रिक चार तक ही यूज करें। इसका मतलब हुआ कि हो सकता है कि आपको यह वीडियो आपके एग्ज़ाम सेंटर में घुसने से जस्ट पहले आपको मिला हो, तो आप जो है पाँच नंबर वाले स्टेप को फॉलो नहीं करेंगे, सिर्फ आपको एक से लेके चार नंबर तक के स्टेप को ही फॉलो करना है। मतलब एक घंटा अंदर रहना है, क्वेश्चन एक से पचास तक में ऑप्शन बी मारना है, सबसे लंबा उत्तर वाला ऑप्शन चुनेंगे इंग्लिश में, उपरोक्त सभी या उपरोक्त दोनों को चुनेंगे और इसके बाद आप सबमिट कर देंगे। आप उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, छेड़छाड़ करने से आपके असफल होने की संभावना बढ़ जाएगी। स्टेप नंबर फाइव, पांच प्रश्न जिसका उत्तर आपको हंड्रेड परसेंट पता हो बनाएं। इन पांच प्रश्नों को हंड्रेड परसेंट हल करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पर IC 38 का डिटेल्ड थ्योरी समझाया गया है, कृपया करके उसे भी चेक कर लेंगे और एक बार ज़रूर देखेंगे, जिससे कि आपका बेसिक क्लियर हो जाएगा और आपको वहाँ पर एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनाने में मदद मिलेगी। इस ट्रिक को कैसे अप्लाई करना है इसका लाइव भी मैंने LIC के मॉक टेस्ट से स्क्रीन रिकॉर्ड करके डाल दिया है इसी चैनल पर, कृपया करके उसे भी एक बार देख लेंगे तो आपका सारा संशय मिट जाएगा कि हम कैसे इस ट्रिक को अप्लाई करें, आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रह जाएगा।
IC 38 का VVI 38 questions, जिसमें से कि स्टेप 5 में जो है 5 प्रश्न हमको हल करना है, तो हमें उम्मीद है कि अगर आप वो 38 क्वेश्चन भी कम से कम देख के जाते हैं, जिसको कि IC 38 model question bank से लिया गया है, तो आपको ये 5 प्रश्न वहाँ हल हो जाना चाहिए। इसके लिए आप इसी चैनल पर वीडियो देख सकते हैं। वैसे तो यह ट्रिक अपने आप में ही पर्याप्त है। अगर आप सिर्फ ट्रिक देख के सिर्फ ट्रिक भी मारते हैं तो आपका एग्ज़ाम में पास करने का संभावना बहुत अधिक होगा। लेकिन अगर आप इसका थ्योरी, लाइव टेस्ट और IC 38 का VVI 38 अगर देखते हैं तो आपको एग्ज़ाम में पास होने से कोई नहीं रोक सकता है। इस ट्रिक को बेझिझक फॉलो करें, आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, good luck.